आज के वीडियो का टाइटल काफ़ी सोच समझ के, लाइक ऐसे ही बस क्योंकि ट्रेड किया नहीं था तो वीडियो वगैरह बनाने का मन नहीं था, तो बैठे बैठे बस दिमाग में आया कि क्या कोई, कोई ब्रोकर ऐसा होगा कि जो ट्रेड नहीं करने के पैसे हम लोगों को देगा। क्योंकि एक तरह से देखोगे तो आज हमने कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया। कोई ऐसा ब्रोकर नहीं है कि आपको आप ट्रेड नहीं करो और वो आपके हाथ में आकर के पैसा दे दे कि लो इतने पैसे रखो अपने पास। कि आज हमें ऑर्डर एग्जीक्यूट करने का मौका नहीं मिला, क्योंकि हम जो स्टॉक्स देख रहे थे ट्रेड करने के लिए, टाटा स्टील ग्रुप में आप लोगों के साथ सभी के साथ शेयर किया था। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाकर के आप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। आज और कल जितने भी स्टॉक्स हमने ट्रेड करने के लिए दिए थे वो सारे स्टॉक आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। तो जैसे आज हमने दिया था टाटा मोटर्स, टाटा मोटर जब हमने दिया था तो यहाँ पर जो डे लो फॉर्म हो रहा था इसके अंदर, ये एग्जैक्ट आप ये देख सकते हो कि जो आज का एग्जैक्ट डे लो है, मार्केट फिर उसके नीचे गई नहीं, क्योंकि हमें मालूम था कि प्राइस अगर इस लेवल के नीचे टूटा ना तो इसके अंदर हमें करीब डेढ़ से दो परसेंट की मूवमेंट मिलेगी। लेकिन प्राइस ने क्या किया कि सेम जगह से सपोर्ट लेकर के ये अपसाइड की तरफ चला गया, हमारा सेटअप बना ही नहीं। अगर हम लोग जल्दबाजी में कहीं से भी या तो नाइन फिफ्टीन के नीचे या फिर प्रीवियस डे का जो लो था हमारा, क्योंकि हो सकता है कुछ लोगों ने ट्रेड किया हो और प्रीवियस डे के लो के नीचे, कल का जो लो था ये यहाँ पर था, अगर इसके नीचे उन्होंने ट्रेड एग्जीक्यूट किया तो बेशक उनका स्टॉप लॉस चला जाएगा, क्योंकि उनके पास यहाँ पर प्रॉपर लेवल ड्रॉ करने का सिस्टम नहीं है। तो स्टॉप लॉस हंड्रेड एंड वन परसेंट जाएगा, क्योंकि सेलिंग दिखा करके मार्केट फिर ऊपर गई है और थोड़ी बहुत ऊपर नहीं गई है, ये करीब तीन परसेंट का मूवमेंट अपसाइड की तरफ है। ये देखिए थ्री पॉइंट सेवन सिक्स, लगभग लगभग चार परसेंट का मूवमेंट है। तो यहाँ पर पता है क्या हुआ है, ट्रेड नहीं करके हमने आज का अपना रिस्क पूरा का पूरा बचा लिया। आपको मालूम होगा एक ट्रेड को एग्जीक्यूट करने के लिए सिंपली हम तीन हज़ार रुपये का रिस्क लेते हैं। तो क्या ये कह सकते हैं कि आज के ट्रेड में ट्रेड नहीं करके हमने वो तीन हज़ार रुपये बचा लिए। अब अगर मेरे अकाउंट से वो वो पैसा गया नहीं है तो इसका मतलब कि कहीं ना कहीं वो मेरा प्रॉफिट है। तो ट्रेड नहीं करके भी हम लोग प्रॉफिट में ही रहते हैं। अपनी ट्रेडिंग की फील्ड में एक बहुत फेमस कहावत है कि no trade is also a profitable trade. इस चीज़ को समझिए, ये सिर्फ ऐसे ही नहीं है कि किसी ने भी अगर पहले बात ये बोली होगी तो वो बेवकूफ़ होगा, उसने कुछ सोच समझ करके ही ये बात बोली होगी। हो सकता है आज आपने ट्रेड किया और आप प्रॉफिट में हो, हो सकता है आपने कल ट्रेड करो कल प्रॉफिट में रहो, like Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, लेकिन नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है कि पूरे वीक आपको रोज़ आपका सेटअप मिल जाए। एक प्रोफेशनल ट्रेडर कभी भी रोज़ ट्रेड करता हुआ आपको नहीं दिखे। एक प्रोफेशनल ट्रेडर रोज़ डेली आपको ट्रेड करता हुआ नहीं दिखेगा। अगर कहीं पर भी आपको ऐसा दिख रहा है ना कि यार ये तो रोज़ ट्रेड कर रहा है और डेली प्रॉफिट में है, वहाँ हंड्रेड एंड वन परसेंट कुछ ना कुछ गड़बड़ है, क्योंकि एक ट्रेडर का जो सेटअप होगा ना वो रोज़ नहीं मिलेगा, हमें नहीं मिलेगा। अगर आप कॉन्टिन्यूसली चैनल को फॉलो कर रहे हो, हमें फॉलो कर रहे हो, TELEGRAM CHANNEL के थ्रू जितने भी कॉल्स हम दे रहे हो उनको फॉलो कर रहे हो, तो आप देखते होगे कि कई दिन ऐसे होते हैं कि हम ट्रेड नहीं करते क्योंकि सेटअप नहीं बनता है, ज़बरदस्ती हम ट्रेड नहीं कर सकते। लेकिन यहीं पर इंटरमीडिएट लेवल पर या फिर बिगनिंग लेवल पर जो भी पार्टिसिपेंट्स मार्केट में पार्टिसिपेट करने आते हैं, काम करने आते हैं ना, वो यहीं पर सबसे पहली चोट खाते हैं कि उन्हें रोज़ ट्रेड चाहिए।
वो भी दिन में एक नहीं, दिन में तीन तीन चार चार ट्रेड चाहिए। अगर लॉस हो गया तो फिर उन्हें रिवेंज ट्रेडिंग भी करनी है। आज हमने एक अपडेट दी थी कि आज की मार्केट बहुत ज़्यादा हद तक चांस है कि आपको लॉस करवाएगी। दिखेगा कि मार्केट अप साइड की तरफ जा रही है। बहुत से ऐसे स्टॉक हैं जैसे टाटा मोटर में हमें उम्मीद नहीं थी कि इतना बड़ा मूवमेंट आ जाएगा, हम यही movement same movement down side की तरफ एक्सपेक्ट कर रहे थे। इसके अलावा टाटा पावर है, टाटा पावर में क्या था ये देखिए, यहाँ पर इसने ट्रैप किया। कौन ऐसा होगा जिसने यहाँ पर शॉर्ट नहीं कर दिया होगा, लेकिन अगर जिसके पास प्रॉपर सेटअप है, जो अपने लेवल्स आइडेंटिफाई कर पा रहा है तो वो यहाँ पर बच जाएगा। लेकिन ज़्यादातर इंटरमीडिएट लेवल पर भी बहुत से ऐसे लोग होंगे जो यहाँ पर टाटा पावर को ट्रेड कर देंगे। बैंकिंग सेक्टर में आ जाइए, क्योंकि बैंकिंग सेक्टर में आज गेम हुआ है। एक्सिस बैंक ले लीजिए, आज क्या इसने ड्रामा किया आप देखिए, ये देखिए अप साइड की तरफ मूवमेंट हुई है। निफ्टी क्या कर रहा था पता है? बैंक निफ्टी जब आप देखोगे तो बैंक निफ्टी मॉर्निंग से डाउन साइड की तरफ गिर रहा था। निफ्टी बैंक, ये सब देखने समझने वाली चीज़ें हैं, ऐसा नहीं है कि बस दो दिन मार्केट में हुए ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। इंडाइसिस पर आ गए, बैंक निफ्टी, बैंक निफ्टी ने ये आपका डेली टाइम फ्रेम है फाइव दिन का जो सबसे पहला सपोर्ट लिया गया यहाँ पर विद volume, प्राइस सीधे नीचे। यहाँ पर देखिए क्या हुआ है कि जो कल का लो था हमारा, कल का जो लो है, प्राइस अपने दिन का सबसे पहला सपोर्ट ब्रेक कर रहा है, नाइन फिफ्टीन का लो तोड़ रहा है, कल का भी लो इसने ब्रेक कर दिया। कौन ऐसा होगा जो यहाँ पर शॉर्ट नहीं कर देगा? आप सेक्टोरियल एनालिसिस अगर कर रहे हो और स्टॉक्स में ट्रेड करने जा रहे हो तो ये चीज़ें आपको ट्रैप करेंगी। कल के लो के नीचे, जो कल का हमारा डे लो था, ये लीजिए डे लो के नीचे देखिए इसने कितनी बार ट्रैप किया है। बार बार प्राइस ये दिखा रहा है कि ये मूवमेंट डाउन साइड की तरफ दे सकता है। यहाँ पर जाने के बाद फिर गिर गया, अगेन देखिए अप साइड की तरफ गया, फिर गिर गया, अगेन अप साइड की तरफ गया, फिर गिर गया। आज ये चल रहा था, ये एक ट्रेंड लाइन बनी और ट्रेंड लाइन वापस से ब्रेक हो गई। अब बताइए फिर से देखिए प्राइस ने एक ट्रेंड लाइन को डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया, लेकिन लिटरली लास्ट साइड में ये अप साइड की तरफ चला गया। इसको बोलते हैं ट्रैपिंग। हमने एक चीज़ लिखी थी आज ग्रुप में कि आज की मार्केट में मैक्सिमम लोग लॉस करेंगे, क्योंकि ये जो price actions Nifty and bank Nifty में फॉर्म हो रहे थे ना, ये देखते ही हमको समझ में आ रहा था कि आज मैक्सिमम लोग लॉस करने वाले हैं। और अगर आज के दिन में आप लॉस कर रहे हो तो बहुत ज़्यादा अपने ऊपर प्रेशर मत देना कि यार हमें तो आता नहीं है, समझ में नहीं आता है, हम कुछ कर रहे हैं गलत कर रहे हैं, सीख रहे हैं तो क्या हम गलत सीख रहे हैं। अगर ट्रेड कर लिया है गलती से और लॉस हो गया तो लॉस रिकवर करने जाने की गलती तो बिल्कुल मत करना, क्योंकि फिर पैसा जाएगा हाथ से, आएगा तो कुछ नहीं। सेम चीज़ें आप देख लो एक्सिस बैंक के अंदर हुई है। प्राइस ने कल का डे लो ब्रेक किया एंड डे लो ब्रेक करने के बाद में ये breakout again price up side की तरफ गया। अब यहाँ पर क्या होगा ना, शॉर्ट सेलिंग की पोजीशंस क्रिएट की जाएंगे। क्यों? क्योंकि बैंक निफ्टी बार बार हमारा सपोर्ट ब्रेक कर रहा है। अब ये प्राइस तो अप साइड की तरफ चला गया, तब हम लोग लास्ट में बोल रहे हैं कि प्राइस ऊपर चला गया। लाइव मार्केट में यहाँ पर हमारा मन हो रहा था कि यहाँ से क्या शॉर्ट कर दें, लेकिन हमें मालूम है कि मार्केट आज फंसाने वाली है। ये देखिए यहाँ से मूवमेंट, ये एक रिट्रेसमेंट। अब यहाँ volume आपको देखनी, volume देखिए अप साइड की तरफ जा रही है। पहले तो वॉल्यूम्स कम हुई एंड कम होने के बाद में प्राइस फिर वॉल्यूम्स इंक्रीज होने लग गई इसके अंदर, यहाँ से प्राइस अपसाइड की तरफ। अगेन देखिए सेलिंग्स, प्राइस नीचे। ये पूरी तरह से सिम्टम्स तो जो दिखा रहा था हमको वो शॉर्ट सेलिंग की दिखा रहा था। इसी तरह के बहुत सारे स्टॉक, आप H D F C bank देख लो, H D F C bank same story आपको इसके अंदर भी दिखाई पड़ेगी। ये देखिए प्रीवियस डे का लो, ये प्रीवियस डे के लोज हम समझ रहे हैं ना क्यों मार्क कर रहे हैं, क्योंकि ये मेजर सपोर्ट्स होते हैं। हालांकि हम अगर ट्रेड करते हैं H D F C bank को तो यहाँ से ट्रेड नहीं करते। H D F C bank का हमारा जो लेवल था वो इलेवेंथ मई का लो पॉइंट है, एक बार चेक कर लेते हैं। आई थिंक वो इलेवेंथ का लो है, ये ग्रीन रेड कैंडल इलेवेंथ का just low point, okay eleventh low. ये देखिए ये वाला पॉइंट है जहाँ से हम लोगों को ट्रेड, इसको हम ट्रेड कर सकते थे। लेकिन एक जो बेसिक चीज़ निकल करके आती है कि ज़्यादातर लोग जो ट्रेड करते हैं या काम करते हैं ना, वो प्रीवियस डे के लो के, लो के नीचे जैसे वो टूटे यहाँ से शॉर्ट एंड शॉर्ट करने के बाद में देखिए कैसे यहाँ पर स्टॉप लॉस लिए गए हैं, कितनी अच्छी तरह से यहाँ पर स्टॉप लॉस लिए गए हैं। लोज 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 लोज, है ना। वापस देखिए प्राइस ने क्या किया, दूसरी बार प्राइस अपसाइड की तरफ चला गया, ये थर्ड टाइम। बैंक निफ्टी में सेम स्ट्रक्चर्स फॉर्म हुए ना, प्राइस अपसाइड में जाते जाते नीचे गिर रहा है, अप साइड में जाते हुए फिर सीधे नीचे गिर रहा है, और लास्ट में क्या हो रहा है कि प्राइस अप साइड की तरफ हायर हाई और हायर लोज बनाते हुए। ये सारी चीज़ें लाइक कि मार्केट बन जाने के बाद में बड़ा आसान लगता है कि प्राइस तो हमारा हायर हाई हायर लोज, क्योंकि ज़्यादातर लोगों की जो एनालिसिस आप देखते हो कि मार्केट बंद हो जाने के बाद में जो एनालिसिस आप खुद भी अगर कर रहे हो, बाकी सब की बात छोड़ दीजिए, आप खुद भी अगर कर रहे हो तो हायर हाई हो गया, ये हायर लोज हो गया, ये हायर हाई हो गया, ये हायर लोज हो गया, again higher high again higher lows, ये सब मार्केट चल जाने के बाद में बड़ा आसान हो जाता है रीड करना, किसी को समझा देना या सिखा देना। आफ्टर मार्केट आपको बहुत से इंटेलिजेंट लोग मिल जाएंगे, मार्केट बन जाने के बाद में बड़ी अच्छी सी रीडिंग कर देंगे। अगर हमें ये पता होता है एच डी एफ सी बैंक यहाँ से लो लगा देने के बाद में हाई होगा तो हम एक लाख क्वान्टिटी यहाँ से बाई कर लेते, अगले दो तीन चार महीने तक हमें फिर ट्रेड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। मोरल ऑफ द स्टोरी कि जब आपको कॉन्फिडेंस ना हो, जब आपको लगे कि यार आज समझ में नहीं आ रहा है, मार्केट कहीं ना कहीं कंफ्यूज कर रही है, उस वक्त ट्रेड बिल्कुल ना करो, नहीं करना है ट्रेड। इसके अलावा कुछ मेंटल इश्यूज भी होते हैं, लाइक आपकी फैमिली में कुछ चल रहा है, आपका पर्सनल रिलेशनशिप में, आपकी मैरिज लाइफ में, या फिर गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड, कुछ आपकी जो पर्सनल रिलेशनशिप्स हैं उसका बड़ा असर पड़ता है प्रोफेशनल लाइफ में। हालांकि इसके बारे में कोई बात करते हुए आपको नहीं दिखेगा, लेकिन इन सारी चीज़ों का अपने प्रोफेशनल लाइफ में बड़ा असर पड़ता है। तो जब भी आपको ऐसा मेंटल प्रेशर फील होना, ट्रेड मत करो। अभी पिछले, अभी तो नहीं, फ़िलहाल करीब दस दिन पहले, इधर तो थोड़ा सा कंटिन्यू ने काम करना स्टार्ट कर दिया है, लेकिन अभी करीब दो हफ्ते पहले से आप देखे हो, देखते होंगे कि करीब बारह या तेरह दिन हो गए थे हमने कोई ट्रेड नहीं किया था, पंद्रह दिन लगभग हो गए थे कोई ट्रेड नहीं किया था, कुछ नहीं, कोई अपडेट नहीं, कुछ नहीं। कभी कभी ऐसे एक, एक वीडियो हम बना करके शॉर्ट कुछ ऐसे ही बस हम बात बोल दिया करते थे, जो भी अगर ज़रूरी लगता तो हम बता दिया करते, वरना करीब हाफ मंथ तक हमने कोई काम नहीं किया। इतना प्रेशर था, मन ही नहीं लगता था काम करने में। आप ज़्यादा प्रेशर के साथ काम करने बैठोगे गलत डिसीजन लोगे, गलत डिसीजन लोगे काम बिगड़ेगा, आपका लॉस होगा, पैसा जाएगा पास, वो तो चलिए नुकसान है ही, लेकिन इसके अलावा आप एक प्रेशर में आकर के जो एनालिसिस करोगे और जब उस समय आप गलत होगे तो आप फिर ज़्यादा परेशान होगे। आपको लगेगा कि अरे वहाँ तो गड़बड़ चल ही रहा है, हमारी प्रोफेशनल लाइफ भी बिगड़ रही है, हमें ये आता नहीं, हमें समझ में नहीं आता, या हमारे हाथ से हमारी डेवलप की हुई strategy जा रही है, या strategy अब फेल हो रही है, ख़राब हो रही है, तो ज़्यादा तकलीफ़ होती है। ये तो सारी बातें हो गई। टेक्निकल एस्पेक्ट्स कितने होते हैं कि हमें ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करना होता है उस दिन। ये चीज़ हम क्लास में भी अक्सर बताते हैं कि जब भी आप देख लो कि मार्केट एक दिन पहले, जैसे ये है, अब हमें ट्रेड करना है आज के सेशन में, आज की मार्केट को हमें ट्रेड करना है, तो ये ज़रूरी है कि प्राइस में जो कल का मूवमेंट हुआ है वो ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ज़्यादा का मतलब दो, ढाई, तीन परसेंट अगर कल कोई स्टॉक चल चुका है तो आज उसको आप ट्रेड नहीं करोगे, चाहे वो जितना अच्छा भी सेटअप दे रहा हो, चाहे जितनी अच्छी एंट्रीज की कंफर्मेशन दे रहा हो, चाहे जहां से आपको वो स्टॉक मिला हो। अगर एक दिन पहले वो स्टॉक चल चुका है, इतना जितने परसेंटेज अभी हमने आपको बताएं, तो आप स्टॉक को अगले दिन ट्रेड नहीं करोगे। दूसरी चीज़, आपके प्री डिफाइंड एरिया पर या प्री डिफाइंड लेवल पर अगर कोई स्टॉक आपको नहीं मिल रहा है तो आप ट्रेड नहीं करोगे। तीसरा, आपके ट्रेड करने से पहले अगर कोई स्टॉक बड़ी-बड़ी कैंडल्स फॉर्म करके अप साइड की तरफ चला गया, बड़ी-बड़ी कैंडल्स फॉर्म हो गई हैं, वो देखने से लग जाता है, क्योंकि एक नॉर्मल कैंडल अगर किसी स्टॉक में आप देखोगे तो इस तरह की फॉर्म होगी, और नेक्स्ट डे मार्केट खुलते ही आपको एक बड़ी-बड़ी कैंडल फॉर्म करता हुआ दिखाई पड़ जाए, तो उस दिन फिर आप ट्रेड नहीं करते हो, रुक जाते हो। एक डैक्स सिस्टम ने बताया था, डैक्स strategy करीब एक साल हो चुका है उसको आप लोगों के साथ इंट्रोड्यूस किए हुए हमको, काफ़ी लोग तो उसके ऊपर काम भी कर रहे हैं। उसमें क्या होता है कि मॉर्निंग की बड़ी कैंडल को हम लोग टारगेट करते हैं। एक बड़ी कैंडल फॉर्म हो गई, अब अगर पॉजिटिव में मार्केट गई है तो इस पूरे मूवमेंट का हम लोग हाफ परसेंट निकाल लेते हैं। लाइक यहाँ तक अगर मार्केट गई तो इसका मूवमेंट हुआ है दस रुपये, दस का हाफ कर दो अब तो हो जाएगा पाँच रुपये। अब जो भी मॉर्निंग का हाई लगा है और ये जो पाँच रुपये का मूवमेंट था, मतलब इस पूरे मॉर्निंग के मूवमेंट का हाफ, ये हमारा टारगेट होता है। स्कैल्पिंग करने के लिए बड़ा अच्छा सिस्टम है डेक्स नाम। अब डेक्स से आप चैनल पर जाओगे, सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा। ये काफ़ी पहले हमने काम किया था इसके ऊपर, लेकिन क्योंकि टारगेट्स छोटे होते हैं तो इसको बहुत ज़्यादा फोकस में नहीं रखते हम। कभी-कभी मन करता है तो इसका यूज़ कर लेते हैं, वो भी स्कैल्पिंग करने के लिए, बहुत ज़्यादा इसका यूज़ नहीं करते। मॉर्निंग में अगर आपको लग जाए कि किसी भी स्टॉक के अंदर इतनी बड़ी बड़ी मूवमेंट हो रही है तो आप छोड़ दो उसको। किसी स्टॉक के अंदर आपको मान लो कि आपका जो रिस्क है वो हंड्रेड रुपीज़ का है और स्टॉप लॉस जो आपका आ रहा है बड़ा आ रहा है, तो आप ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करोगे। मतलब कि अपना मनी और रिस्क मैनेजमेंट को बिगाड़ोगे नहीं।
ये कुछ बुनियादी चीज़ें होती हैं जो कि एक ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले हमें देख लेनी चाहिए। बाकी इसके अलावा वॉल्यूम्स की काफ़ी सारी एनालिसिस होती हैं, स्टॉक सिलेक्शन होता है, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन होता है, हायर टाइम फ्रेम के लेवल्स की रीडिंग होती है, हायर टाइम फ्रेम के लेवल्स की रीडिंग होती है, लोअर टाइम फ्रेम के लेवल्स की रीडिंग होती है, स्टॉक पॉजिटिव, मतलब ये सारी चीज़ें देख करके चलनी होती हैं, तब जाकर के हम लोग ये डिसाइड करते हैं कि किसी एक स्टॉक को ट्रेड करना है या नहीं करना है। क्योंकि अगर एक अच्छा स्टॉक हम लोग ट्रेड कर रहे हैं तो इसके पीछे का मतलब है कि 12-13 स्टॉक हमने छोड़ दिए। फास्ट डिसीजन आपको लाइव मार्केट में लेना होगा। जैसे कि एफ वन रेस होती है ना, ये कहा जाता है कि एफ वन रेस के अंदर ड्राइवर जितनी फुर्ती के साथ, जितना क्विक अपने डिसीजन लेता है, बहुत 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 फास्ट डिसीजन उसके होते हैं। हम लोग उस बराबर तो नहीं जा सकते, लेकिन कोशिश करिए कि लाइव मार्केट में क्विक डिसीजन लेना पड़ता है, क्योंकि ये इंट्राडे है, इस लेवल की आपकी तैयारी होनी चाहिए। तो आई होप कि समझ में आया होगा, ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हुई होंगी। Thanks, good bye. वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks and we will meet again.